Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं इंस्टॉल करने वाला हूं अपने सिस्टम में Cubase LE 11 को। Cubase के दो वर्जन्स LE एंड AI ये आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलते हैं जब आप एक ऑडियो इंटरफेस लेते हो Steinberg का या फिर Audient का। एंड ये DAW आपको काफ़ी अच्छी वैल्यू प्रोवाइड करते हैं। वैल्यू क्या प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पे ये फ्री है, बहुत अच्छे फीचर्स आपको प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि थर्ड पार्टी VST plugins का सपोर्ट। काफ़ी सारी VST plugins है Cubase की जो कि आपको इन DAWs में नहीं मिलेंगी, इन वर्जन्स में नहीं मिलेंगी, बट आप थर्ड पार्टी फ्री जो VST plugins होती है उसको बहुत इजीली इंस्टॉल कर सकते हो एंड अपना जो काम है उसको कर सकते हो। मेरे एक स्टूडेंट ने रिसेंटली परचेज किया है Audient का ID4 audio interface, जिसके साथ ये Cubase का लाइसेंस मिला था। वो FL Studio पे काम करते हैं एंड उन्हें रिक्वायर्ड नहीं था, सो मैंने सोचा क्यों ना मैं Cubase को ट्राई करूं एंड आप लोगों के लिए कुछ वीडियोस लेकर आऊं। आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इंस्टॉल करेंगे Cubase को, कैसे लाइसेंस की मिलती है, कहां से Cubase डाउनलोड होता है, सारी चीजें आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूंगा, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो सो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, because इस चैनल पे मैं म्यूजिक प्रोडक्शन से रिलेटेड वीडियोस लेकर आता हूं, साथ में स्टूडियो इक्विपमेंट से भी रिलेटेड मैं वीडियोस यहाँ पे पोस्ट करता हूं। एंड अगर आप इंटरेस्टेड हो FL Studio के ट्यूटोरियल्स में सो आप मेरा चैनल चेक कर सकते हो, एंगेज म्यूजिक प्रोडक्शन, कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर लेना। अब विदाउट एनी फर्दर डिले सीधा चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे।
सबसे पहले आपको आना है Steinberg की वेबसाइट पे एंड यहाँ पे आपको करना है sign in my Steinberg and यहाँ पे आपको अपनी email ID and password enter कर देना है। साइन इन पे करेंगे क्लिक। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास जो प्रोडक्ट्स हैं वो है Cubase LE and Retrolouge 2। सो ये दो सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं मेरे अकाउंट में। अगर आपको और सॉफ्टवेयर्स ऐड करने हैं सो आप यहाँ पे क्लिक करोगे रजिस्टर ई लाइसेंस स्लैश सॉफ्टवेयर या फिर एंटर डाउनलोड एक्सेस कोड पे। आपके पास कोई भी हार्डवेयर है एंड उसके साथ कोई भी Cubase का वर्जन आता है सो यहाँ पे आप क्लिक करके उसको इंस्टॉल कर सकते हो। सो यहाँ पे ऑलरेडी ये काम मैंने किया है, सो यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ इस एरो को। सो यहाँ पे आप एक्टिवेशन स्टेटस देख सकते हो, नॉट येट एक्टिवेटेड, मैंने अभी तक एक्टिवेट नहीं करा है। सो अब जल्दी से मैं इसको एक्टिवेट करता हूँ। मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ, सो मैं डाउनलोड फॉर विंडोज़ पे क्लिक करूँगा। सो यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है, सो इसको करते हैं run, next, I accept, install. Window को कर देते हैं मिनिमाइज एंड यहाँ पे इस पे करते हैं ओके। साइन इन के ऑप्शन पे करेंगे click, I accept the agreement, open Steinberg download assistant.
सो, अब हमें इंस्टॉल करना है Cubase le। सो मैं जाऊंगा Cubase के सेक्शन पे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो Cubase के बहुत सारे वर्जन्स हैं, बट आपको वही इंस्टॉल करना है जिसका लाइसेंस आपके पास है। सो, यहाँ पे मेरे पास है Cubase le का लाइसेंस, सो मैं इसको करूँगा इंस्टॉल। सो, यहाँ पे मैंने Cubase le select किया है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें डाउनलोड होंगी एंड इंस्टॉल होंगी। सो, यहाँ पे आप साइज़ भी सबका देख सकते हो। सो, जल्दी से मैं कर लेता हूँ इंस्टॉल ऑल के ऑप्शन पे क्लिक। यहाँ पे इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। जितने भी ऑप्शनल वाले यहाँ पे कंटेंट थे वो मैंने रिमूव कर दिए थे, सो उसको मैं बाद में इंस्टॉल कर लूँगा एंड जो रिकमेंडेड थे वो मैंने सारे इंस्टॉल कर लिए हैं। सो, अब यहाँ पे एक Retrolouge V S T plugin भी मिली थी, सो उसको भी जल्दी से इंस्टॉल कर लेते हैं। सो, यहाँ से जाऊँगा V S T instruments and plugin पे एंड यहाँ पे सर्च करूँगा Retrolouge। सो, जैसा कि आप देख सकते हो Retrolouge 2, इस पे करेंगे क्लिक एंड यहाँ से अब इसको कर लेंगे इंस्टॉल। यहाँ पे Retrolouge 2 भी इंस्टॉल हो चुका है। सो, अब इसको करते हैं हम क्लोज एंड अब ओपन करते हैं अपना Cubase LE 11। So desktop पे आ चुका है आइकन Cubase le, इसको करेंगे double click. No valid license found, the program will quit now. So यहाँ पे मुझे अपना एक्टिवेशन कोड एंटर करना होगा। सो, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा स्टार्ट license activation. यहाँ पे मुझे एंटर करना है एक्टिवेशन कोड। आपको आना है Steinberg की वेबसाइट पे अपने अकाउंट में। Then उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे है एक्टिवेशन कोड। सो यहाँ से मैं इसको करूँगा कॉपी एंड वहाँ पे कर दूंगा पेस्ट। आप देख सकते हो जैसे ही मैंने अपना एक्टिवेशन कोड एंटर करा है, सो यहाँ पे Cubase LE आ चुका है। सो अब एक्टिवेट लाइसेंस पे करते हैं click. License activation successful, finish license activation पे करेंगे click. Refresh and again open करते हैं। यहाँ पे हमें अपना ऑडियो ड्राइवर सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे मैं एक एम्प्टी प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। सो यहाँ पे आ चुका है हमारा Cubase LE, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। सो यहाँ पे जल्दी से मैं ऐड कर लेता हूँ कुछ ट्रैक्स। सो आप ये देख सकते हो यहाँ से ऐड हो चुके हैं ट्रैक्स एंड यहाँ से आ चुका है इसका मिक्सर। सो अब एक्टिवेट कर लेते हैं Retrolouge 2 को।
सो, जैसा कि आप देख सकते हो no valid license detected for Retrologue. So इसको करेंगे कैंसिल एंड यहाँ पे Cubase को कर देंगे क्लोज। अब हमें ओपन करना है elicenser control centre. So अब यहाँ पे मेरे को ऐड करना है अपना एक्टिवेशन कोड Retrologue 2 का। सो अगेन अब मैं जाऊंगा अपने Steinberg के अकाउंट पे एंड यहाँ से अपना एक्टिवेशन कोड कॉपी करूंगा एंड उसके बाद क्लिक करूंगा मैं एंटर एक्टिवेशन कोड पे एंड यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट। एंड आप देख सकते हो जैसे मैंने अपना एक्टिवेशन कोड पेस्ट करा यहाँ पे आ चुका है Retrologue 2। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। License download successful, close. Control center को क्लोज कर देंगे एंड अगेन ओपन करेंगे Cubase LE 11 एंड अब ऐड करेंगे यहाँ पे Retrologue 2। Right click, add instrument track, add track. So जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास आ चुका है Retrologue 2।
सो गाइज आपने देखा कितने इजीली हमने Cubase को कर लिया है इंस्टॉल। अगर आप देख रहे हो एक ऑडियो इंटरफेस आप प्लान कर रहे हो बाय करने का, सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसे ऑडियो इंटरफेस में इन्वेस्ट करो जहां पे आपको ढेर सारे प्लगइन्स मिले एंड साथ में फ्री DAW भी मिले। कुछ इक्विपमेंट्स के ऑडियो इंटरफेसेस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां से चेक कर सकते हैं एंड बाय कर सकते हैं, जिसके साथ आपको आपका Cubase या फिर और भी प्लगइन्स मिलेंगी। कमेंट सेक्शन में आप मेरे को बता सकते हो कि किस टाइप की आपको वीडियोस चाहिए हैं Cubase से रिलेटेड, सो मैं वो वीडियोस भी आपके लिए ले आऊंगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।